Hello everyone, welcome to MG smart classes. हम कर रहे हैं DAV maths class 6 chapter number 3 integers. आज की क्लास में हम करेंगे worksheet no.3 का question no.3। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। Question number 3 at the following का ए पार्ट हम करेंगे। देखिए 67 एंड माइनस 49, हमें दो Integers दिए हैं, एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, इनको हमें करना है ऐड। तो हम कैसे लिखेंगे, 67 प्लस और ब्रैकेट में लिखेंगे माइनस फोर्टी नाइन, ठीक है। तो देखिए अब देखिए एक माइनस में एक माइनस का इंटीजर है और एक प्लस का, तो क्या होता है, सब्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। तो हम करेंगे 67 में से 49 को माइनस, 67 में से 49 को हम माइनस करते हैं तो आता है 18, ठीक है, ओके। देन आंसर आया 18। आप इसको देखिए इस तरह से भी खोल, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, और, अ, ब्रैकेट हटा के देखिए माइनस प्लस माइनस होता है, देन 67 माइनस 49, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करते हैं, माइनस 452 एंड 138, देन इसको हम ऐसे लिख सकते हैं प्लस 138। तो ये क्या होगा, एक माइनस का इंटीजर, अ, है और एक पॉजिटिव है, देन होगा माइनस आएगा 314। देखिए अब साइन कौन सा लगेगा, देखिए ठीक है, हमने सब्ट्रैक्शन कर दिया, साइन कौन सा लगेगा, देखिए ये वाला नंबर जो है बड़ा है 138 से, तो साइन लगेगा माइनस का, ठीक है। चलिए अब हम करेंगे सी पार्ट। देखिए दोनों हम इसमें हमें दोनों ही नेगेटिव Integers दिए हैं, माइनस नाइन्टी फाइव एंड माइनस थर्टी फाइव, तो हम इनको ऐड कैसे करेंगे, माइनस नाइन्टी फाइव प्लस, इसे हम ब्रैकेट में रखेंगे, ठीक है। तो इस बार देखिए हम ब्रैकेट खोलते हैं तो क्या करेंगे हम, माइनस प्लस माइनस हो गया, ठीक है। या फिर इसको आप ऐसे भी लिख सकते थे, इसमें आप माइनस को कॉमन ले लेंगे, यहाँ से माइनस लिया, यहाँ से माइनस लिया, तो क्या होगा 95 प्लस 35, या तो आप ऐसे लिख सकते थे या फिर ऐसे लिख सकते थे, ठीक है। तो देखिए जब दो Integers माइनस के, दोनों ही इंटीजर माइनस के दिए हैं, तब होता है एडिशन और साइन लगता है माइनस का, ठीक है, according to the addition, uh, rule of addition. तो इनको हम ऐड करेंगे तो आंसर आएगा 130 और साइन लगेगा माइनस का, ओके। चलिए अब हम करेंगे डी पार्ट।
एक हमें Integers दिया है माइनस में और एक दिया है प्लस में, ठीक है। तो हम इसको कैसे करेंगे, देखिए माइनस प्लस क्या हो जाता है, माइनस, ठीक है। तो हम ब्रैकेट को खोल लेंगे, माइनस प्लस माइनस, सॉरी ये मैंने नंबर गलत लिख दिया यहाँ पर, ये 6952, ओके, माइनस प्लस माइनस हो गया, ब्रैकेट खोला, देन 6952, ठीक है। देखिए इनको हम माइनस करेंगे तो आंसर आएगा 1। अब कौन सा नंबर बड़ा है, ये वाला नंबर बड़ा है, तो साइन लगेगा माइनस का। ओके, आंसर आया माइनस वन। Now E part, 1001 plus 101, तो हम ब्रैकेट खोलेंगे, देन प्लस माइनस माइनस में से हम माइनस करेंगे, देन आंसर आएगा 900 और 1000 पॉजिटिव इंटीजर जो है बड़ा है, देन आंसर आएगा हमारा पॉजिटिव में। Now F part, minus three eighty one and minus six hundred nineteen, तो इसे हम कैसे लिखेंगे, minus three eighty one plus bracket में माइनस सिक्स हंड्रेड नाइनटीन, देन हम यहाँ पर ब्रैकेट खोलेंगे। देखिए दोनों इंटीजर माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो दोनों को हम ऐड करेंगे, 381 एंड 619 को हम प्लस करते हैं, देन 9 एंड 1 0 10, 8 9 10, देन आया 1000 और साइन लगेगा माइनस का। Okay, now G part. Okay, पहले हम इसे लिख लेते हैं, 386 प्लस 419। देखिए जब एक, जब दो नंबर सेम हो और एक पॉजिटिव हो और एक नेगेटिव इंटीजर हो, देखिए जैसे 419 एक नेगेटिव इंटीजर है और 419 एक पॉजिटिव इंटीजर है, तो क्या होता है, इन दोनों को हम साथ में लिख लेते हैं, प्लस माइनस, एक प्लस है और एक माइनस है, देन क्या होता है, माइनस होता है। एक पॉजिटिव इंटीजर हमें दिया हो और एक नेगेटिव दिया हो तो क्या होता है, माइनस होता है, और साइन कौन सा लगता है, जो नंबर बड़ा होता है उसका साइन लगता है। तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस हुआ, देन आया 0। देखिए सेम नंबर है, इनको माइनस करेंगे देन 0, और 0 के आगे कोई साइन नहीं लगता है, देन हमारा आंसर आएगा 386। ओके, Now G part, minus nineteen, one fifty eight and minus one hundred three. तो इसको हम कैसे लिखेंगे, minus nineteen plus one fifty eight plus minus one zero three. ठीक है, तो पहले हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे। देखिए एक प्लस एक प्लस पॉजिटिव इंटीजर है, एक नेगेटिव इंटीजर है, तो क्या होगा, माइनस होगा। तो यहाँ पर हम 158 में से 19 को माइनस करेंगे तो आया आंसर 139। ठीक है, और साइन कौन सा लगेगा, देखिए कौन सा नंबर बड़ा है, 158 पॉजिटिव इंटीजर का जो नंबर बड़ा है, देन पॉजिटिव इंटीजर में आंसर आएगा, पॉजिटिव में आंसर आएगा। ठीक है, then plus minus minus one zero three. ठीक है, देखिए अब क्या होगा, एक प्लस है और एक माइनस है, देन होगा माइनस वन थर्टी नाइन में से वन ज़ीरो थ्री हम माइनस करेंगे, देन सिक्स, आंसर आएगा थर्टी सिक्स। और साइन कौन सा लगेगा, प्लस का, यानी कि पॉजिटिव आंसर आएगा हमारा। ठीक है, now I, question number 3, I part, minus nine zero zero five plus three six zero. देखिए माइनस होगा, zero zero five and three sixty हम माइनस करेंगे, यहाँ से हम 8 ये रह गया, यहाँ पर ये हुआ 9 और ये हुआ 10, 10 में से 6 गए 4, देन 9 में से 3 गया 6, 8 6 4 5, 8 6 4 5। और साइन कौन सा लगेगा, देखिए साइन आएगा माइनस का। ठीक है, नाउ लास्ट क्वेश्चन इस worksheet का, माइनस सिक्सटी फाइव प्लस ब्रैकेट में minus thirty five plus hundred. Okay, तो हम दोनों को सॉल्व करते हैं। पहले ब्रैकेट खोलेंगे, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा plus hundred. Okay, then minus minus क्या होता है, प्लस होता है, तो इन दोनों को हम ऐड करेंगे, 100 आएगा और साइन लगता है माइनस का। ठीक है, तो अब देखिए दोनों सेम integers है बट एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है, तो क्या होगा, 0, आंसर आएगा 0। तो यहाँ पर हमारी class worksheet number 3 कंप्लीट हो जाती है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट class में स्टार्ट करेंगे worksheet नंबर 4। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट class में। Till then take care, have a nice day, bye.